गुड मॉर्निंग स्टूडेंट इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे समुदाय की विशेषताओं के बारे में। इस वीडियो के पहले पार्ट में हमने चर्चा की थी समुदाय की अर्थ और परिभाषा के बारे में। और उन्हीं अर्थ और परिभाषा के आधार पर जो विशेषताएँ उभर कर सामने आती है, उसके ऊपर हम चर्चा इस वीडियो में करेंगे। आप सभी लोग <clears throat> यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इन वीडियो को सुनकर नोट्स बनाते रहिए ताकि आपको परीक्षा के समय ज़्यादा परेशानी नहीं हो। तो समुदाय की जो विशेषता है, उसमें सबसे पहली विशेषता है कि समुदाय व्यक्तियों का समूह। बिना व्यक्तियों के या बिना मानव के समुदाय का निर्माण नहीं हो सकता है, क्योंकि व्यक्ति इसकी प्रथम इकाई है। सबसे पहले इकाई क्या है? व्यक्ति है। तो समुदाय के लिए व्यक्तियों का होना आवश्यक है, अर्थात व्यक्तियों का समूह होगा तभी समुदाय का निर्माण होगा। दूसरी विशेषता है निश्चित भूभाग। समुदाय के लिए एक निश्चित भूभाग या क्षेत्र का होना अति आवश्यक है। अधिकतर जो समुदाय एक निश्चित स्थान पर ही बसे होते हैं या निश्चित भूभाग पर ही रहने से उनमें क्या होती है, एकता उत्पन्न होती है और वह संगठन काफी दृढ़ हो जाता है। हालाँकि आज संचार और यातायात के साधनों से एक निश्चित भूभाग में बंधे रहने या पूर्णतः बंधे रहने की संभावना नहीं है, फिर भी काफ़ी हद तक एकता के सूत्र में स्थानीयता के आधार पर बंधे रहते हैं। हालाँकि इसमें भी शिथिलता आ रही है, फिर भी स्थानीयता का जो आधारभूत तत्व है वह आज भी विद्यमान है। वास्तव में अगर देखा जाए तो समुदाय की जो अवधारणा में निश्चित भूभाग की जो स्थिति है उसमें परिवर्तन आया है, जो क्षेत्रीय सीमाएँ हैं उनमें टूटन आया है या टूट रही है। छोटे-छोटे जो समुदाय हैं वो बड़े समुदाय में बदलते जा रहे हैं। ये एक प्रकार का क्षेत्रीय विस्तार है, लेकिन इसमें स्थानीयता का अभाव नहीं। अर्थात निश्चित भूभाग या क्षेत्रीयता की में शिथिलता आई है, लेकिन स्थानीयता का अभाव अभी तक समाप्त नहीं हुआ है। अगला बिंदु है आत्मनिर्भरता। जैसा हमने पहले भी चर्चा की वीडियो में कि एक जो समुदाय है उसमें निवास करने वाले जो लोग हैं उनकी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति क्या है, समुदाय के अंतर्गत ही हो जाती है। वर्तमान समय में जो युग चल रहा है, उसमें क्या है, थोड़ा सा परिवर्तन ज़रूर हुआ है। समुदाय क्या अन्य समुदाय के संपर्क में आया है, उससे क्या है, उसकी आवश्यकताएँ क्या है, अलग तरह की हुई है। तो इन आवश्यकताओं की अलग तरह की होने की वजह से समुदाय पूर्ण रूप से अपने ऊपर आश्रित नहीं है, अन्य समुदाय के ऊपर भी आश्रित रहने लगा है। लेकिन एक समुदाय की जो बेसिक विशेषता है उसके अंतर्गत वह क्या है, आत्मनिर्भर, अर्थात अपनी समस्त आवश्यकताओं की पूर्ति समुदाय स्वयं करता है। जैसा मैंने पहले भी कहा, पालने से लेकर शमशान तक की व्यवस्था करने में सक्षम होता है समुदाय। अगला बिंदु है सामुदायिक भावना। समुदाय में सामुदायिक भावना पाई जाती है। एक भूभाग से संबंधित होते हैं तो उनमें बहुत कुछ समानताएँ होती है और उन समानताओं के आधार पर उनकी आवश्यकताएँ और अनुभव जो है वो भी समान होते हैं। उनके एक जैसे तीज त्योहार होते हैं, उनके संस्कार होते हैं, उनके उत्सव होते हैं, उनमें वो लोग भाग लेते हैं और एक जैसी जीवन विधि और जीवन मूल्य से संबंध होने के कारण उनमें एकता की भावना या अपनेपन की भावना उत्पन्न होती है, जिसे हम सामुदायिक भावना कहते हैं। और हम या संबंधों में हम की जब फीलिंग आती है तो वो संबंधों को निश्चित करती है। छोटे समुदाय जैसे किसी एक गाँव में लोग एक स्थान पर बसे होते हैं, एक दूसरे के सुख दुख में भाग लेते हैं, बहुत सारे जो रीति रिवाज, संस्कार और त्यौहार हैं उसमें बंधे रहते हैं, बहुत कुछ उनका जीवन एक जैसा होता है या एक जैसा व्यतीत करते हैं, तो ऐसे लोगों में सामुदायिक भावना क्या होती है और सुदृढ़ होती है, अत्यधिक दृढ़ होती है। अगला बिंदु है सामान्य जीवन। समुदाय की जब हम बात करते हैं बच्चों, तो समुदाय का निर्माण या स्वतःस्फूर्त है। सबसे पहली बात तो समुदाय को बनाया नहीं जाता है, वो अपने आप बनता है। तो समुदाय किसी विशेष उद्देश्य की पूर्ति का साधन नहीं होता है। समुदाय में रहते हुए व्यक्ति क्या करता है, सामान्य जीवन व्यतीत करता है और उसके जो सदस्य हैं उनका एकमात्र लक्ष्य क्या होता है, सामान्य आवश्यकताओं की पूर्ण पूर्ति करना होता है। इसी के फलस्वरूप हम समुदाय में रहते हैं। समुदाय एक राष्ट्र भी हो सकता है, एक नगर भी हो सकता है और एक गाँव भी हो सकता है जिसके सदस्य आपस में सामान्य जीवन व्यतीत करते हैं। अगला बिंदु है व्यापक उद्देश्य और बहुत कुछ सामान्य जीवन। इसके अंतर्गत जीवन के अनेक पक्ष को लेकर समुदाय में व्यक्ति एक दूसरे के भागीदार बनते हैं। एक स्थान पर रहने के साथ साथ उनका जीवन के उद्देश्य एक जैसे होते हैं, अर्थात जीवन एक सा होता है।
बहुत कुछ समान उद्देश्य और समान हितों को लेकर लोग आपस में संबंध रहते हैं। एक जैसे रीति रिवाज, एक जैसे नियम, उपनियम, भाषा, उनके एक जैसे उत्सव, एक जैसे संस्कार समुदाय में देखने को मिलते हैं। तो उद्देश्यों की जब बात करते हैं तो उनके लगभग उद्देश्य और हित क्या होते हैं? समान होते हैं, इसीलिए लोग एक दूसरे से संबंध होकर सहयोग करते हैं। अगला बिंदु है नियमों की एक सामान्य व्यवस्था। गिन्सबर्ग या मॉरिस गिन्सबर्ग जो है वो समुदाय के अंतर्गत जो आवश्यक तत्व क्या मानते हैं? नियमों की सामान्य व्यवस्था को मानते हैं। समुदाय में नियम जो प्रचलित होते हैं उन्हीं की एक सामान्य व्यवस्था होती है, उसी के द्वारा सदस्य प्रभावित और नियंत्रित होते हैं। उन नियमों को सामाजिकरण के द्वारा लोग सीखते हैं और उसी के माध्यम से क्या होते हैं? नियंत्रित रहते हैं। अगला बिंदु है विशिष्ट नाम। किसी भी समुदाय का एक विशिष्ट नाम होता है। बिना विशिष्ट नाम के समुदाय नहीं होता है। समुदाय का नाम अधिकतर भूभाग के आधार पर रखा जाता है, जैसे गुजराती समुदाय, बंगाली समुदाय, शरणार्थी समुदाय, इस तरह से समुदाय का नाम रखा जाता है। कुल मिलाकर किसी भी समुदाय का एक विशिष्ट नाम होता है, एक पहचान होती है कि यह एक्स समुदाय है या वाई समुदाय है। अगला बिंदु है समानताओं का क्षेत्र, लाइकनेस। प्रत्येक जो समुदाय है उसमें अनेक प्रकार की समानताएं पाई जाती है। कैसे पाई जाती है? जैसे प्रथाओं की समानताएं हैं, रूढ़िवादी विचारों की समानताएं हैं, रीति रिवाज हैं और उनमें उत्सव मनाने के अनोखे ढंग पाए जाते हैं। सब समानताओं में प्रधान होती है भाषा की समानता। द मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट जो बच्चों है वो है कि उनमें भाषा की समानता होती है। उनका जो कम्युनिकेशन बिहेवियर है वो क्या होता है? भाषा के आधार पर नियंत्रित रहता है और वो क्या लेती है? समानता लिए होती है। और प्रत्येक समुदाय की अलग-अलग भाषा होती है। कुल मिलाकर समानताओं का क्षेत्र कहाँ होता है? जहाँ समुदाय होता है वहाँ समानताओं का क्षेत्र होता है। अगला बिंदु है स्थायित्व। समुदाय एक बार जब बन जाता है तो कभी-कभार जब नेचुरल कैलामिटीज होती है, प्राकृतिक आपदाएं होती है, जैसे बाढ़, भूकंप, तूफान आदि, जिससे वह पूर्णतः नष्ट हो जाए तो छोड़कर समुदाय साधारणतः क्या होता है? माइग्रेंट करता है। बाकी समुदाय स्थायी संगठन है, एक बार जहां निवास कर लेता है वहां विपरीत परिस्थितियों, चाहे उसको किसी से युद्ध भी करना पड़े तो युद्ध करेगा, लेकिन प्राकृतिक आपदाओं की स्थिति में वो माइग्रेंट कर सकते हैं। बाकी समुदाय स्थायी बना रहता है। अगला बिंदु है मूर्तता।
हमने पहले भी चर्चा की है कि समुदाय का जो जन समूह है, उसका हम लोग अवलोकन कर सकते हैं, निरीक्षण कर सकते हैं और समुदाय की जो इसी आधार पर जो मुख्य विशेषता है मूर्तता, अर्थात समुदाय को देखा जा सकता है, उसका अवलोकन किया जा सकता है और निरीक्षण किया जा सकता है। तो समुदाय की जो ये विशेषताएँ हैं, वो उसके ऊपर हमने चर्चा की। समुदाय के ऊपर समाजशास्त्र में <clears throat> रॉबर्ट रेडफील्ड ने लिटिल कम्युनिटी के नाम से जो उनकी पुस्तक है उसमें काम किया है, जो बहुत ही उल्लेखनीय काम है। ये हमें याद रखना है क्योंकि रॉबर्ट रेडफील्ड की लिटिल कम्युनिटी पुस्तक कई बार पूछी जा चुकी है। तो इस वीडियो में हमने चर्चा की कि समुदाय की जो विशेषताएँ हैं वो क्या-क्या है। अगले वीडियो में हम किसी अन्य टॉपिक के साथ पुनः आपसे मुखातिब होंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।